आप सभी लोगों का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने हमेशा हमारा साथ दिया है और मैं बहुत दिनों से वीडियो नहीं डाल पा रही थी, इसलिए कुछ मुझे प्रॉब्लम, तबीयत मेरी ठीक नहीं थी। तो आज कुछ बेटर हुई है हल्की, जो मैं अपने फ्रेंड्स को अपना terrace garden ज़रूर दिखाऊँ कि इसलिए कि बहुत फ्रेंड का कहना था कि आपने काफ़ी दिन से कोई वीडियो नहीं डाला है और अपने गार्डन का कुछ मैं वेजिटेबल्स के बारे में ज़रूर दिखाएँ। तो मैं आज रेड चिली से स्टार्टिंग करती हूँ। अपने गार्डन की जो हार्वेस्ट करने के लिए बिल्कुल रेडी हो गए थे। कई चीज़ें हैं जो मुझे हार्वेस्ट भी करनी थी, मैंने अपने गार्डन का ख्याल भी नहीं ज़्यादा रख पाया है और धीरे धीरे रूटीन चेंज होता जाएगा। देखिए कुछ मैंने वेजिटेबल्स ये हार्वेस्ट की हैं तो इसके बारे में भी दिखाऊंगी और कुछ कुछ वेजिटेबल्स अभी मेरे गार्डन में ग्रोथ अच्छी हो रही है और बहुत अच्छे से मेरे फैमिली मेम्बर ने हमारा गार्डन का ख्याल रखा है। और देखती हूँ मैं आपको आज वेजिटेबल्स अपडेट दूंगी, फिर फ्रूट्स का नेक्स्ट वीडियो अपडेट ज़रूर दूंगी। जो सब चीज़ें ये मेरे टेरेस पे लगी हुई हैं, देख रहे हैं कितनी अच्छी तुरई का भी सीज़न नहीं है पर तब भी बहुत अच्छे से ग्रोथ भी हो रही है। तुरई अभी मेरी जो टेरेस पे सारी ये चीज़ें, ये सारी चीज़ें मैं टेरेस पे लगा रखी हूँ और छोटे-छोटे कंटेनर में हम लगाते हैं वेजिटेबल्स, तो उसको हार्वेस्ट हम करते हैं तो उसकी कुछ बात ही ये है सेम, काफ़ी प्रकार की सेमें आती हैं। स्टेम दो या तीन प्रकार की, जैसे रेड सेम आती है, एक वाइट सेम, ग्रीन, तो इस तरह से सेम है ये। और इसमें ग्रीन येली सेम है, तो इसमें फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी आ रही है और छोटी सी सेम दिख भी रही है। देखिए छोटी सी सेम निकल रही है। तो ये सब मैंने ज़्यादातर कंटेनर जो फालतू चीज़ें पड़ी होती हैं उनमें सब में ये चीज़ें मैं ग्रो करती हूँ। और ये एक तुरई देखिए, एक ये भी आ गई है, काफ़ी निकल रही है। ये देखिए छोटी-छोटी लौकियाँ हैं और अच्छी ग्रोथ भी हो रही है और देखने में भी बहुत अच्छा लगता है। मैंने काफ़ी दिन से टेरेस पे नहीं ध्यान दिया है और ये सिर्फ मेरे फैमिली मेम्बर्स का ही है मेहनत का, जो काफ़ी सपोर्ट्स किया है हमारा। तो देख रहे हैं ना कितनी अच्छी फ्लावरिंग भी हो रही है। ये जो मैं आपको दिखाऊंगी, अभी चल के दिखाती हूँ, इसको हम लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और बहुत अच्छे फेमस और फ़ायदेमंद भी होता है। चचेड़ा इसको हमारे यहाँ लैंग्वेज में कहते हैं। अगर आपके यहाँ में क्या कहते हैं ये मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। ये भी बहुत सारी अच्छी ग्रोथ हो रही है, बहुत सारे ढेर सारे हमारे टेरेस पे लगे हुए हैं। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं टेरेस पे हम लोग अच्छी बागवानी कर सकते हैं, कि इसलिए कि थोड़ी सी मेहनत पाते हैं, ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ती है। थोड़ी सी मेहनत में हमें बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। और ऐसी चीज़ें से हम ग्रोथ करते हैं जैसे कि नेचुरल चीज़, नेचुरल खाद, तो इन चीज़ों से हमारे प्लांट भी बहुत अच्छे होते हैं और हमारी सेहत भी अच्छी होती है, हमारा पर्यावरण भी सुधरता है। तो देखिए ये मैंने बोरियों में कुछ मैंने सरसों के साग लगाए हैं। अगर ताज़ा हार्वेस्ट करके जिसमें कोई केमिकल यूज़ नहीं होता, वो हम अपने गार्डन से हार्वेस्ट करके और रूटीन में यूज़ करते हैं तो उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। और देखिए मैं कंटेनर में लगाई हूँ तो अब जब कुछ बड़ा हो गया तो मैं इसमें से कुछ कुछ निकाल लूँगी, जिससे और अच्छे से ये फैलेगा और अच्छे से ग्रोथ पाएगा। तो देख रहे हैं ना, इतने बड़े बड़े हो गए, काफ़ी मैं हार्वेस्ट इससे कर लेती हूँ, जिससे हम अपने घर में यूज भी कर लेते हैं और हरा भरा हमारा गार्डन भी लगता है, खूबसूरत भी लगता है देखने में। तो चलिए मैं कुछ हार्वेस्ट वेजिटेबल्स कर लेती हूँ जो हम घर में यूज कर सकते हैं पकाने के लिए, या किसी भी तरह का आप उसका सलाद बना सकते हैं, सब्ज़ी बना सकते हैं। तो मैंने ये कम जो हमारे यहाँ बोरियाँ आती हैं उनमें ये सब चीज़ें मैं ग्रोथ करती हूँ ज़्यादातर। और चलिए मैं आपको दिखाती हूँ मूली। मैंने मूली भी ग्रो की है, जो मैंने अपने टेरेस पे आज वेजिटेबल्स ग्रो की है वो मैं आपको दिखा रही हूँ, जो मेरे टेरेस पे इस टाइम हैं। विंटर के दिसंबर का महीना चल रहा है, इस टाइम मेरे टेरेस पे काफ़ी वेजिटेबल्स मैंने ग्रो कर रखी थी और अच्छी ग्रोथ हुई। काफ़ी दिन बाद मैं टेरेस पे आज आई हूँ, तो मैंने सोचा चलिए आपका जवाब भी देते थे और अपने गार्डन का कुछ हाल भी दिखाते हैं। देखिए तो छोटी सी मूली ग्रो हो रही है और सही से चल भी रही है और बहुत अच्छे से मैंने इन्हें फालतू की चीज़ें जो हमारे यहाँ बोरियाँ आती हैं जिसमें आटा आता है, चावल आता है, उसमें ये ग्रो करके रखे थे और काफ़ी फालतू वाली प्लांट भी लग गए हैं, काफ़ी सारे ढेर सारे। जब उनकी हम केयर कम कर पाते हैं तो ये सब चीज़ें ग्रो हो जाती हैं। तो ये जो मैं आपको प्लांट, ये डेज़ी प्लांट है, बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है, बहुत प्यारी ग्रोथ होती है इसमें। और ये देखिए मैंने आलू भी ग्रो किया है, जब मैंने काफ़ी एक महीना भी नहीं हुआ है मैंने तब इसको ग्रो किया था और देखिए कितनी अच्छे से बढ़ता है। देखिए इस टाइम आलू तो सभी लोग जानते हैं कितना हाई रेट हुआ है और हम अपन घर में ग्रो करते हैं तो वो बहुत हमें खुशी होती है और अच्छा भी लगता है कि जिन्हें प्रकृति से प्रेम है, प्रकृति से पसंद है या ग्रीनरी बहुत पसंद है, ये सब चीज़ें छोटी-छोटी चीज़ों से हम अपने गार्डन को खूबसूरत बना सकते हैं। तो ये मेरा पूरा एरिया बोरियों से मैंने इसमें सब में ग्रो किया है। जो मैंने सरसों के फूल देखिए कितने प्यारे लगते हैं, जब खेतों में सरसों के फूल देखते हैं इतना खूबसूरत लगता है। इसी से हम अपने गार्डन में अगर सरसों का फूल या सरसों लगाएं तो कितना अच्छा लगता है। देखिए मेरे कितने प्यारे और काफ़ी चीज़ें हमें इन फूलों से मिलती है। तो देखिए हनी अपना काम कर रही है, वो अपने लिए शहद हम हम सभी के लिए तैयार कर रही है और खूबसूरत खूबसूरत फूल भी है प्यारे प्यारे हमारे सरसों में खिले हुए, ग्रोथ भी अच्छी हो रही है। तो ये छोटा छोटी चीज़ें मैंने अपने गार्डन की आपको दिखाई हैं, जो हम इस टाइम हमारे गार्डन में वेजिटेबल्स अच्छी से ग्रोथ हो रही है और बहुत अच्छा टाइमिंग भी है। इस टाइम आप सारी वेजिटेबल्स भी लगा सकते हैं, फ्लावरिंग भी बहुत अच्छा टाइमिंग है कि बहुत प्यारी प्यारी फूल भी आपको इस टाइम मिलेंगे, आपको आपका गार्डन बहुत खूबसूरत लगने वाला है। और नेक्स्ट वीडियो में अपने फ्लावर प्लांट्स भी ज़रूर डालूंगी और वेजिटेबल्स प्लांट मैंने आपको दिखाए हैं। और इसके बाद मैं आपको ज़रूर अपडेट दूंगी फ्रूट्स के वेजिटेबल फ्रूट्स के बारे में, जो मेरे कई फ्रेंड्स का कहना है कि मुझे फ्रूट्स बताइए जो मेरे टेरेस पे लगे हुए हैं। काफ़ी फ्रूट्स मैं आपको दिखाऊंगी नेक्स्ट वीडियो। कोशिश यही रहेगी आपको जल्दी से जल्दी ये वीडियो दे, आपको इंतज़ार ना कराऊं। तो चलिए इसके अकॉर्डिंग आप कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारे वीडियो पे कमेंट्स कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाना ज़रूर याद रखिए, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank for watching my video. बहुत बहुत धन्यवाद।